मौदे कई मानिय सदस्यों ने अपने बहमूल सुझाव दिये हैं जिससे यहाँ दर्साया गया है कि या जन सुविधा के लिए और सरकारी योजनाओं को सुगमता से पाड़ दर्शता से बिना बिलम पहुंचाया जा सके जो राज के लिए भी और केंद्र के लिए आवस्यक ह उसकी चिंता व्यक्त की गई है सबका समधान है इसमें एकाद मानिय सदस्यों ने अपने संका वी व्यक्त की है मैं उसे आगरह करना चाहूंगा कि संका की कहीं समें कोई गुंजाइस नहीं है बहुत ही पवित्र मन से मोदी जी की सरकार इस विद्यक को लेकर आई है मानिये मोदी जी की सरकार जन सुविधा में किसी भी और किसी भी कारण से बिलंब न हो और उसको सिवाए परदान की जाए इसके लिए एक जन मिर्तो परमान पत्र यानि रजिस्टेशन के माध्यम से इसका डेटावेस त्यार करने की मंसा से यह विद्यक लाई है और महोदे जब यह विद्यक लाने की बात आई किंद्र सरकार जब सोची तो किंद्र से संबंधित सभी विभागों सभी मंत्रालेओं और सभी राज्यों किंद्र सासित राज्यों से इसमें प्रामर्श लिया गया महोदे किसी ने कोई आपति दर्ज नहीं कराई सबका समर्थन प्राप्त हुआ उतना ही नहीं यहां महीनों तक जो इसका ड्राप्ट बना वह जण प्रामर्श के लिए भी रखा गया और जण सामान की ओर से जो भी सुझावाएं उस पर भी महोदे बिचार किया गया है और महोदे यहां जन्म और मिर्टू परमान पत्र का इससे सरली करन होगा महोदे पहले फिजिकल रजिस्टर में यह दर्ज होता था अब इसका बिजिटर डेटाबेस बनेगा जिससे बहुत ही किसी को भी जुरत पढ़ेगी अपने जन्म परमान पत्र के या किसी के मिर्ट पर्मानपत्र की जुरुत होगी, तो अज जहां रहेगा, बहुत ही सरलता से उसको उप्लब्द हो जाएगा, बहुत है या जन पर्मानपत्र को, इसके रैजिस्टेशन को, रैजिस्टेशन के पस्चाज जो जन पर्मानपत्र मिलेगा, साथ दीनों के अंदर, जब सुचना प्राप्त होगी उसके साथ दीनों के अंदर उसको पर्मान पत्र उपलब्द करा देना है ऐसी बेवस्था की गई है जन सिकायतों का निवारन हो इसके लिए इसमें सरलता से इसकी बेवस्था की गई है महोदै यह जन पर्मान पत्र एक ऐसा डॉकमेंट होगा जो कहीं ही चाहे किंद्र में या राज में जाए या ड्राइविंग लाइसेंस के लिए जाए चाहे मद्दाता सूची में नाम के लिए जाए चाहे किसी सिक्षन सस्थान में एडिमिशन के लिए जाए उस समय जब जन्म और अस्थान का परमान प्रत परमान प्रत करना हो तो वह एक बह विवस्था इसमें महोद क्या गया है तो इसलिए जन उप्योगी है सरकार जन स्विजा के लिए जन उप्योगी चीजों में इसका उप्योग हो इसके लिए जन हिति में लाया हुआ यह विद्यक है निवेदन है सबसे कि इस बहुत ही महतपुर्ण विद्यक को संसोधन विद करेंग